Hello everyone, my name is Vijayshree and electrical knowledge in Hindi channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज के ट्यूटोरियल में हम पढ़ने वाले हैं हमें battery bank की क्या ज़रूरत होती है एक substation में। तो substation में हम battery bank को क्यों use करते हैं ये इस ट्यूटोरियल में पढ़ने वाले हैं। Okay, so for auxiliary protection की अगर बात करें, for auxiliary protection, okay, auxiliary protection की अगर बात करें तो अगर ऑक्सिलरी प्रोटेक्शन की बात करें तो तो इसमें क्या यूज होता है? Relay operations, ring main unit scheme अगर वो प्रेजेंट होती है तो, जो कि रिक्वायर होती है battery bank for the initial operation. Okay, जो रिले ऑपरेशंस होते हैं, ओके, और जो रिंग मेन यूनिट स्कीम होता है तो उसके लिए अगर वो प्रेजेंट है, रिंग मेन यूनिट स्कीम अगर प्रेजेंट है तो उसके लिए क्या होता है, battery bank की हमें ज़रूरत पड़ती है। किसके लिए? इनिशियल ऑपरेशन के लिए। तो अगर बात करें ऑक्सिलरी प्रोटेक्शन की तो ऑक्सिलरी प्रोटेक्शन क्या होता है? ऑक्सिलरी प्रोटेक्शन ऐसा प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया जाता है सिस्टम को जो कि ऑपरेट होता है। ये जो सिस्टम है ये ऑपरेट होता है किस पे? इसको जब कोई सिग्नल मिलता है तो, ओके, तो जब इसको कोई सिग्नल मिलता है कि ट्रिप होना है या नहीं होना है तो उस सिग्नल के बेसिस पे ये क्या करता है, सिस्टम वर्क करता है। तो अगर वहाँ पे ट्रिपिंग का सिग्नल मिल रहा है तो ऑब्वियसली ये प्रोटेक्शन क्या करेगा, ये जो सिस्टम है ऑक्सिलरी प्रोटेक्शन सिस्टम, ये क्या करेगा, सिस्टम हमारे सर्किट को जो है ट्रिप कर देगा। तो फिर उसके बाद उसका कनेक्शन जो है सर्किट का कट हो जाएगा, जिसकी वजह से हमारा जो भी कोई फॉल्टी करंट वगैरह है वो सिस्टम में पूरी की पूरे सिस्टम में ना फैले। तो उस हिसाब से इस सिग्नल पे वर्क करने वाले प्रोटेक्शन सिस्टम को क्या बोला जाता है, ऑक्सिलरी प्रोटेक्शन सिस्टम। तो ये जो ऑक्सिलरी प्रोटेक्शन सिस्टम है उसके लिए battery bank की हमें जरूरत पड़ती है, क्योंकि जो रिले ऑपरेशंस वगैरह होते हैं या फिर रिंग मेन यूनिट स्कीम वगैरह होती है अगर प्रेजेंट है सिस्टम में तो उसके लिए फिर उसके इनिशियल ऑपरेशन के लिए battery bank की जरूरत होती है, उसकी आवश्यकता होती है। तो अगर हम अज्यूम करें if only one source control all the operations in the substation, okay, यहाँ पे क्या क्या बोला गया है कि हमें अज्यूम करना है कि अज्यूम सपोज हमें ये अज्यूम करना है कि सपोज एक ही सोर्स है, there is only one source which is providing controls to the operation in the substation. Okay, sorry, ये क्या करता है, एक सोर्स है जो कंट्रोल करता है सारे के सारे ऑपरेशंस किसमें, substation में। ओके, substation में क्या करता है, ऑपरेशन को कंट्रोल करने का काम करता है, ऑपरेशन कंट्रोल करता है। Okay, got it. So अब फिर ये जो बताया गया है कि ये सोर्स जो है हमारा कंट्रोल करता है ऑपरेशंस को substation के। So then if there is a fault in the source then all the primary equipment and auxiliary equipment as mentioned above will come to stand still. Okay okay, ये तो कॉमन सेंस वाली बात है कि यहाँ पे बोला गया है कि अगर इस एक ही सोर्स में, क्योंकि यहाँ पे एक ही एक सोर्स है तो इसका प्रॉपर चलना ज़रूरी है। अगर ये खराब हो गया तो पूरा सिस्टम पे अफेक्ट होगा उसका, ठीक है। तो ये क्या बोला गया है कि अगर इस एक सोर्स में अगर सपोज कोई फॉल्ट एंटर हो जाता है, अगर फॉल्ट इसमें आ जाता है, ओके, देन जो सारे के सारे प्राइमरी इक्विपमेंट्स है, सारे के सारे क्या, जो प्राइमरी हमारे इक्विपमेंट्स है, ओके, तो वो प्राइमरी इक्विपमेंट्स एंड साथ साथ उसके क्या बोला गया है, एंड ऑक्सिलरी इक्विपमेंट, प्राइमरी वाले इक्विपमेंट भी और ऑक्सिलरी इक्विपमेंट भी, वो भी क्या हो जाएँगे, जो कि जो कि सारे के सारे मेंशन किए गए हैं ऊपर, यानी कि कौन से कौन से रिले या फिर रिंग मेन यूनिट स्कीम वगैरह, तो इन ऑक्सिलरी इक्विपमेंट्स की यहाँ पे बात हो रही है। तो ये जो प्राइमरी एंड ऑक्सिलरी इक्विपमेंट्स वगैरह है, ये क्या हो जाएँगे, स्टैंड स्टिल पे आ जाएँगे, क्योंकि इस एक इकलौता सोर्स है ये और इसी में फॉल्ट आ जाएगा। ओके, तो उस वजह से फिर ये दोनों के दोनों क्या हो जाएँगे, स्टैंड स्टिल पे आ जाएँगे। It will become on standstill. Okay. Hence, for emergency conditions, the relays, indicators, ring main units, any cooling equipment will be controlled by DC source, that is battery bank. यहाँ पे यहाँ पे बताया गया है कि इसका काम क्या होता है exactly. Okay, which are completely isolated from original source and hence can work in all conditions for providing initial operations. Okay, तो यहाँ पे क्या बोला गया है कि इसीलिए क्योंकि एक ही एक सोर्स है अगर सपोज सिस्टम में हमारे, तो अगर इसमें अगर कोई फॉल्ट एंटर कर जाता है, कोई फॉल्ट अगर आ जाता है सिस्टम में, तो हमारे जो प्राइमरी इक्विपमेंट है और जो ऑक्सिलरी इक्विपमेंट है वो क्या हो जाएँगे, स्टैंड स्टिल पे आ जाएँगे। तो फिर इसीलिए हम क्या करते हैं, इमरजेंसी कंडीशंस के लिए जो भी कोई रिलेज होते हैं, मैं यहाँ पे नाम लिख लेती हूँ, रिलेज हो गए, इंडिकेटर्स हो गए, okay, then ring main units हो गए, okay, then any cooling equipments, any cooling equipments, कोई भी कोई भी ठंड ठंडा अगर कोई वातावरण किसी भी सर्किट में वहाँ पे बनाना है और उसके लिए कोई इक्विपमेंट अगर हम लगा रहे हैं या फिर कोई भी कूलिंग पर्पस के लिए कुछ प्रोवाइड कर रहे हैं तो उसको क्या बोलते हैं, कूलिंग इक्विपमेंट। ओके, तो वो तो ये सारी चीज़ें जो है relays, indicators, ring main units and कोई भी कूलिंग इक्विपमेंट जो है वो क्या करते हैं, ये जो है कंट्रोल किए जाते हैं। These are controlled by.
DC source okay DC source यानी कि कौन सा डीसी सोर्स battery bank ये हो गया है battery bank क्योंकि battery तो डीसी ही होती है तो ये इस डीसी सोर्स की बात सोर्स की बात हो रही है। तो ये जो फिर सारे इक्विपमेंट्स है, ये सारे के सारे फिर किससे कंट्रोल किए जाते हैं? किसी भी इमरजेंसी कंडीशन में इस डीसी सोर्स से, जो कि है हमारी battery bank तो इससे फिर ये कंट्रोल किए जाते हैं। तो जो कि पूरी तरीके से हमारे ओरिजिनल सोर्स है, यानी कि ये वाले ओरिजिनल सोर्स है क्या है? आइसोलेटेड है। ओके क्या बोला गया है? आइसोलेटेड है। ये दोनों के दोनों एक दूसरे से आइसोलेटेड है पूरी तरीके से, यानी कि फिजिकली जो है इसका कनेक्शन नहीं है। और इसी रीजन से ये क्या कर सकते हैं, पूरे के पूरे कंडीशन में जो है ओके इनिशियल ऑपरेशन प्रोवाइड करने के लिए ये आ, काम कर सकते हैं। तो इस तरीके से battery bank का जो है एक अलग ही पर्पस है हमारे substation में। सबसे पहले हमने क्या देखा कि जो भी हमारा ऑक्सिलरी प्रोटेक्शन हम प्रोवाइड कराते हैं उसमें रिलेज या फिर रिंग मेन यूनिट्स वगैरह जो भी यूज़ करते हैं ओके उसके ऑपरेशन के लिए, उसके इनिशियल ऑपरेशन के लिए हमें battery bank की ज़रूरत पड़ती है। और मान लीजिए अगर हमारे सिस्टम में कोई भी एक ही एक सोर्स है, उसमें अगर फॉल्ट आ जाए तो फिर जो भी हमारे प्राइमरी इक्विपमेंट है और ऑक्सिलरी इक्विपमेंट है वो पूरे के पूरे स्टैंड स्टिल पे आ जाएँगे। ओके, यानी कि वो क्या हो जाएँगे, रन करना बंद हो जाएँगे क्योंकि मेन सोर्स में ही हमारे फॉल्ट आ चुका है। तो ऐसे सिचुएशन में, ऐसे इमरजेंसी कंडीशन में क्या करेंगे हम, जो भी हमारा battery bank है यानी कि जो डीसी सोर्स है उसके द्वारा ये जो सारे इक्विपमेंट्स है, relays, indicators, ring main units and कोई भी कूलिंग इक्विपमेंट्स हो जाएँगे, वो क्या हो जाते हैं, कंट्रोल किए जाते हैं हमारे डीसी सोर्स से, जो कि डीसी सोर्स हमारे ये ओरिजिनल सोर्स से पूरी की तरह से आइसोलेटेड होता है। तो इस इमरजेंसी कंडीशन में हमारे सिस्टम में battery bank ही काम में आता है, हमारे substation को जो है स्टैंड स्टिल पे ना लेके आए, उसको रनिंग कंडीशन में ही रखे, इसके लिए फिर ये battery bank इस तरीके से काम करता है। तो मैंने यहाँ पे पूरी की तो पूरी कोशिश की है एक ही स्लाइड में आपको पॉइंट टू पॉइंट सब सारा सब कुछ समझाने में, बहुत ही इजी है। तो मैंने यहाँ पे मेन पर्पस आपको जितना हो सके उतना समझाने की कोशिश की है। आई होप ये ट्यूटोरियल जो है आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, channel ko subscribe कर दीजिए और बेल notification को प्रेस करना ना भूलें ताकि इस तरीके के वीडियोस की regular notification आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल में।